हाउ रुफीक्स सैमसंग गेलेक्सी ओन नेक्स्ट इंकामिंग कॉल वोलियम प्रोब्लेम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो हैं इंकामिंग कॉल वोलियम प सकते हैं तो अगर दोस्तों आपको यहां पर प्रोब्लेम सॉल्फ करना है तो इस वीडियो को अंतक देखे जो भी मैं आपको सॉलूशन बताऊंगा उसको फॉलो करें आपका प्रोब्लेम डेफिनेटली सॉल्फ हो जाएगा ठीक है इनकमिंग कॉल के इनकमिंग कॉल वोल लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रोब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं इनकमिंग कॉल वोलियम प्रोब्लेम हो रहा है तो आप सबसे पहले क्या कीजिए मोबाइल को करें ठीक है तो ऐसा करके देखें एंडेंट चेक किजिए कि आपका जो प्रोब्लेम होता है यह नहीं होता है अगर प्रोब्लेम पर तो जब कॉल कर रहे होता है तब आप अपने वोलियम को इंक्रीस कीजिए इससे भी दूस्त आपको जो है वोलियम लाडर सुनाई देग ठीक है जब कॉल कर रहे होते तभी आपको कॉल वोलियम यहाँ पर इंक्रीस करना होता है ठीक है फिलाल अभी आप करोगे तो आपका म्यूजिक वोलियम ही इंक्रीस होगा लेकिन जब आप किसी से बात कर रहे होते तभी आपको और यहाँ पर वोलियम बटन आप क्लिक करन है ठीक है अगर कॉल वोल्याम बहुत ही दिरे हो रहा है तो आप उससे इंक्रीज कर सकते हैं तो नेक्स्ट पर जाते हैं नेक्स्ट पर दोस्तों आपको क्या करना है स्क्रोल डाउन करना है ठीक है एपस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे जो है आ जाना है और आपको तो phone service में जाएं स्टोरेज पे क्लिक किजिए ुसतोरेज पे क्लिक करने के बाद clear data अब हो जाएगा data clear होने के बाद सारे permissions आप कर लीजिये उसके बाद दोसक्तों को बेक करना हैै बेक करने के बाद आपको जाना है General Management पे End and आपको क्लिक करना है Reset और उसके बाद जाना है Reset Network Setting Dual SIM में तो SIM को सेलेक करें और यहाँ पे Reset पर क्लिक कर दीजिए Reset पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको Password पुछा जाएगा Mobile Password बर दीजिए Mobile Password बरने के बाद आप देख कीजिए Mobile को Restart कीजिए सारे Applications को Close कर दीजिए Close All पे क्लिक करके यहाँ पे End and आप चेक करके देखे Call कीजिए Problem Solve हो चुका होगा अगर Problem Solve हो जाता है तो ठीक है अगर आपको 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 पाबलम हा रहा है तो जाये सेटिंग पर एक बार Mobile नेट्रोक कनेक्शन को स्वीच करने की कोशिश करें ठीक है नेट्रोक यहाँ पर स्वीच कीजिए जैसी की तुझी 3G कनेक्शन से आप उसको स्वीच कर सकते ठीक पर कनेक्शन कीजिए ठीक काम नहीं कर रहा है तुझी तुझी के बार फोड़ जी ठीक है यह से नेट्रोक रीफ्रेश होते हैं सारे साथ एक्सेस पॉइंट नेम पर जाईए ठीक है आपकी एपिएन सेटिंग और उसको भी एक बार बर रिसेट कीजिए तो यहाँ पर रिसेट करने के लिए को ठीडोटि पर क्लिक करना है और रिसेट अवर Prisa लिए अगर नहीं किजिए ठीक है तो फिर अबडेट कीजिए ठीक है सो फिर अपडेट किजिए सो फिर अपडेट करने के बाद आपका incoming call problem incoming call volume का अगर problem रहेगा तो definitely और 100% यहाँ पर fixed हो जाएगा ठीक है तो इस तरहे के से आप अपने incoming call volume problem solve कर सकते हैं सो फिर को update जरू से किजिएगा by any chance फिर अपडेट करने के बाद भी काम और आपको प्रीफर करना यहाँ करना चाहिए यहाँ पर को और उट्परीट प्रीफर नहीं करना चाहूंगु कि आप अगर फिर भी प्रॉब्लेम आ रहा है तो हो सकते हैं जो भी बंद आपको कॉल कर रहे हैं उसमें माइक का प्रॉब्लेम हो सकते हैं तो सब्सक्राइब नहीं दे रहा हो या फिर आप किसी टेक्निशन के मदद ले सकते हैं वह भी आपको प्रोब्लिम जोई सॉल्फ करके देगा अगर मोबाइल वेरेंटी पे तो आप सर्वेस इंतर जा सकते हैं फ्री में सॉल्फ हो जागा प्रोब्लिम तो यह सारे चीज़ आप यहां पर कर सकत हैं ठीक है in कामिंग कोल फॉल्फ लोव प्रोब्लिम या फिर इंकामिंग कोल फॉल्फ रभाइन तो आप यह सारे सोल्फ इसन के मदद से फीक्स कर सकते हैं आज के इस वीडियो बादों सबस इतने उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद होगा टैंक्स वो डाचिंग